Hello everyone, today we are studying about catenation and degree of carbon. So सबसे पहले हम Catenation से स्टार्ट करेंगे, पर इसके पहले अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe करें चैनल को and give it a like. So let's get started. कोई भी प्रॉपर्टी, ऐसी प्रॉपर्टी जिससे कार्बन किसी और कार्बन के साथ बॉन्ड बना रहा है, या फिर किसी एटम की बात कर लेते हैं, कोई एटम अपने खुद के ही एलिमेंट के साथ बॉन्ड बना रहा है, उसे Catenation बोलेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे कार्बन है तो कार्बन कार्बन से बॉन्ड बना रहा है, ऐसे अगर हम सिलिकॉन ले लेंगे तो सिलिकॉन सिलिकॉन से बॉन्ड बना रहा होगा। तो इस तरीके से सेम एलिमेंट के किसी के साथ भी बॉन्डिंग करते हैं तो उस प्रॉपर्टी को Catenation कहा जाता है। अब ये Catenation कार्बन की क्यों इतनी अच्छी पावर है, क्योंकि इसकी बॉन्ड्स जो हैं वो स्टेबल होती हैं, बॉन्ड स्टेबल होती हैं, इस वजह से Catenation पावर बहुत ज़्यादा अच्छी होती है कार्बन में। दूसरी चीज़, कार्बन सारे एलोट्रॉप्स जो हैं वो भी इस तरीके से बन पाते हैं, जैसे ग्रेफाइट है और डायमंड है, ये सारे एलोट्रॉप्स जो कार्बन के हैं जिनमें सिर्फ कार्बन कार्बन बॉन्ड प्रेजेंट होती हैं, वो भी इस वजह से ही बन पाते हैं। अब हमें DEGREE OF CARBON देखना है। DEGREE OF CARBON देखने के लिए यहाँ पे जो डायग्राम्स बने हुए हैं इनसे देखते हैं कि ये एक कार्बन दूसरे कार्बन के साथ बॉन्डेड है। तो अगर इस कार्बन के बारे में देखें, इस कार्बन की DEGREE OF CARBON इसका ही देखना है हमें, तो कैसे पता चलेगा, ये सिर्फ एक कार्बन के साथ बॉन्डेड है इसलिए इसको 1 degree कार्बन बोलेंगे हम। यहाँ पर ये वाला कार्बन दो कार्बन के साथ बॉन्डेड है इसलिए उसको 2 degree कार्बन बोलेंगे। यहाँ पर ये वाला कार्बन 3 कार्बन के साथ बॉन्डेड है इसलिए उसको 3 degree कार्बन बोलेंगे। और ये वाला कार्बन 4 कार्बन के साथ बॉन्डेड है इसीलिए उसको 4 degree कार्बन बोलेंगे। अब फॉर एग्जांपल हमें ये वाले कार्बन के बारे में पता करना है, तो ये वाला कार्बन कितने कार्बन से बॉन्डेड है, ये कार्बन एक ही कार्बन से बॉन्डेड है इसलिए ये वाला पर्टिकुलर कार्बन 1 degree कार्बन होगा। इस तरीके से हम DEGREE OF CARBON भी समझ सकते हैं और Catenation प्रॉपर्टी भी समझ सकते हैं। Thank you.